Assalamu alaikum guys welcome to youtube channel आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम hybrid car battery को कैसे scanner के साथ test कर सकते हैं सबसे पहले हमने connector लगाया है इसके light on हो गई है मीटर में जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसकी hybrid light on है engine light on है skit light on है हमने इसको scanner लगाना है Toyota में read होगा हमारा Bluetooth connect होगा है यह 16 pin पे हमने इसको select करना होगा Japan हमने अब एक्वा परीड करना है 2011 model है इसके model को select करेंगे अब उसके जो वहीकल की information है हमारे पास वह आगी है इसके cylinder, engine type, hv, hybrid vehicle okay करेंगे हम इसके health report चेक करेंगे इसमें जतने भी sensors है उन तमाम की reading हमारे पास आ जाएंगी कि अगर किसी और sensor में fault है engine में कोई code नहीं है hybrid में दो fault code है ABS में भी code है SRS airbag में हमारे पास 8 code है अब हम इसके 100 reading का wait करेंगे जब इसका process complete हो जाएगा इसमें main जो इशू है vehicle में वह इसकी hybrid battery का issue है और यह battery already repaired है हमने अब यह चेक करना है कि अब इसमें क्या मसला है और इसका कौन सा सेलवीक है कि अब जब थाएगे अब हम इसमें हाइब्रीड कंट्रोल को एंटर करेंगे रीड फॉल्ट कोल्ड इसको में डिटेयल में चेक करेंगे फ्रीज फ्रेम को फ्रीज फ्रेम को रीड करेंगे इसमें 20 सेल होते हैं और 10 ब्लॉक्स होते हैं जो ब्लॉक नमबर वन आ गया नीचे 13.85 वोल्ट आ रहा था यह चार नमबर जो ब्लॉक है यह सबसे ज़्यादा वीक है 11.50 वोल्ट रेटिंग आ रही है इसकी दो सेल होते हैं एक ब्लॉक में इसमें कोई एक सल ज्यादा वीक है और इसकी जो नॉर्मल वैल्यू है सेल की 12 से प्लस होनी चाहिए 12 से उपर होनी चाहिए इसमें जो चार नमबर ब्लॉक है इश्यू सारा उसका है और अप्रॉक्सिमेटल एकर हेल्दी बैटरी है तो 12.50 तक उसका होना चाहिए अब हमने इसका एक डिटेल कोड देखना है वो देखना बहुत जरूरी है यह इसका डिटेल कोड है 123 और यह कोड उसी वक्त आता है जब बैटरी 100% खराब होती है इसके इलावा हमने डिटेल कोड लाजमी चेक करना होगा तो कि और भी कोई इश्यू हो सकता है वाइरिंग का इश्यू हो सकता है 123 कोड का यही मतलब है कि आपकी बैटरी का इश्यू है और जादा इश्यू जो इसमें आ रहा है बैटरी का के टंप्रेचर की वज़ा से एसी बन करके गाड़ी ड्राइफ करना इसका सबसे बड़ा रीजन है और बैटरी ठंडी नहीं होती जिसकी वज़ा से बैटरी वीक हो जाती है और इसका जो नॉर्मल टंप्रेचर है 40 डिग्री से नीचे होना चाहिए बेतर यह होता है कि जब भी आप हाइबरिड गाड़ी का इस्तमाल करें तो खड़ी गाड़ी पे एसी का इस्तमाल कम से कम करें और चलाते वे एसी का इस्तमाल लाजमी करें फैन के चलने के वज़े से बैटरी ठंडी रहेगी गाईज अब हम नेक्स वीडियो में इसकी बैटरी खोलेंगे और फिर आपके साथ शेयर करते हैं थैंक्स वर वाचिंग और यूटीब चैनल